संगीत सोम आपके साथ हैं चुनाव में वो भी आपके पुचार में है या उन्होंने एक तरीके से वलग रखा हुआ वो आप उन सब उच्छोगे तो ज्यादे बैठे रहेगा इसका नुपसान है कोई वो चुनाव के बाद अकलन होगा पश्चमी उपी में चुनाव से ठीक पहले बीजेपी के लिए मुश्कले खड़ी हो रही है पश्चमी उपी का राजपू समाज बीजेपी के खिलाफ मुर्चा खोल चुका है छत्रिय स्वाहिमान महाकुम के बैनरतले राजपूत इस बात की कसम खा रहे हैं किस बार बीजेपी को वोट नहीं देंगे जो बीजेपी को हराएगा उसका साथ देंगे एक तरफ राजपूत बीजेपी प्रत्यासियों को हराने की सौगंध ले रहे हैं दोसरी और पश्चमी यूपी के बीजेपी के आकरामक राजपूत नेता संगीत सोम अपने ही लोगसभा में प्रचार से गायब दिख रहे हैं मुझफर नगर में बीजेपी के प्रत्यासियों जाट नेता संजीयों बालियान इसको लेकर खुश नजर नहीं आ रहे हैं और कई ऐसे नेता हैं जो कि जिनकी नाराज़गी दिख रही है इस तरह की कोई नाराज़गी है या बिल्कुल यह अफवा है या कुछ ना कुछ बात है जिसके वज़से कई नेता दिखाई भी नहीं दे रहे हैं अगर कोई व्यक्तिकत रूप से किसे नाराज़ है पार्टी के काम में कर रहा हैं उसका संग्यान परटी लेगी है हमारी केडर बेस पार्टी है उसमें शायद मुझे कुछ कहने का अधिकार नहीं है संगीत सोम आपके साथ हैं चुनाओं में आपके परचार में हैं या उन्होंने एक तरीके से वालग रखा हूँ वह आप उन सब उच्छोंगे तो ज्यादे बेथर रहेगा इसका नुक्सान है कोई वह चुनाओं के बाद अकलन होगा ताक हो वोट से चुनाओं जिते हैं ला हम विकास की राजनिती के यूख्य के उल्ग के लेता है लों बढ़ानतर साथ कहीं कोय सामने दिखाई ने देगा एसी आंदि आईगे उने इस unemployed को बड़े-बड़े दूख रहे है निगे एक और राजपूतों की नाराजगी, दूसरी और संजीव बालियान का संगी सोम को ये चुनोती, कहीं न कहीं बीजेपी के लिए और मुश्किले बढ़ा सकती हैं। अब देखना ये होगा कि संजीव बालियान समेट बीजेपी के तमाम प्रत्यासी राजपूतों के जविरोत का सामना कैसे करते हैं। मुझफर नगर से कुमार अविशेक, सहरनपुर से राहुल कुमार की रिपोर्ट निपी तक।